So hello everyone guys, आज के इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि हम अपने स्पेलिंग एरर को कैसे बेहतर करें। गाइस, इस इंग्लिश में हमारी जो सबसे बिगेस्ट प्रॉब्लम होती है वो होती है हमारी स्पेलिंग एरर। स्पेलिंग एरर 99% बच्चे जो होते हैं वो उसमें मिस्टेक करते हैं, लेकिन यदि आप इस लेक्चर को सिंसियरली और सीरियसली सारे क्लासेस को लेते हैं, लेक्चर वन से लेके 25 लेक्चर्स तक हमने आपके स्पेलिंग एरर को एक्सप्लेन किया है। एक एक वर्ड को अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किया है, उसमें आपको मैंने अच्छे से इमेज दिया है, अच्छे से कहीं कहीं पे ट्रिक्स भी दिया है। तो इन सारे लेक्चर्स को सिंसियरली और सीरियसली अटेंड करिए आप, ठीक है। तो कुल मिला के अगर हमारा वन टू ट्वेंटी फाइव लेक्चर्स है तो आपके टोटल, अ, ट्वेंटी फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव मतलब छः सौ पच्चीस वो हमारे स्पेलिंग एरर के क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम्स में कई बार पूछे गए हैं। कोई भी आप एग्जाम देते हैं, यदि आप इस लेक्चर्स को सिंसियरली लेते हैं तो you will not miss a single question. So guys, if you want a PDF, so please join my Telegram channel and easily you will get PDF of entire matter. So guys, so please do not miss a single class, keep on watching.
Guys, आज के इस लेक्चर में मैं मोस्ट 25 इंपॉर्टेंट वर्ड को स्पेलिंग के लिहाज से डिस्कस करूंगा, ठीक है। तो चलिए लेक्चर हमारा 10 है और एक एक वर्ड को हम लोग देखते हैं। तो आज का जो हमारा पहला वर्ड है, देखिए क्या है, बिगिनर है। कैसे इसको हम याद करेंगे? बहुत आसानी से इसको हम याद कर लेंगे, क्योंकि देखिए वर्ड क्या है, B E G I double N E R. इसमें आपको याद करना है कि डबल एन हर हाल में रहेगा। बिगिनर मतलब शुरुआत करने वाला होता है। जैसे छोटे-छोटे बच्चे हैं, देखिए अपनी लाइफ की शुरुआत किया है इन्होंने। They are learning from the people, how the people are speaking, how the people are reacting, ये सारी चीजें बच्चे सीख रहे हैं। They are beginner, they are starter, इनकी स्टार्ट। और सैटायर वर्ड बहुत आसान है, कैसे इसको याद रखेंगे? S A T I R E, क्या वर्ड है? S A T I R E. तो सैटायर मतलब क्या होता है? व्यंग होता है। बहुत सारे लोग सैटायर करते हैं किसी किसी पर, अक्सर जो राइटर होते हैं, तो ये वर्ड है S A T I R E, याद रखिएगा इसमें आर ई रहेगा। बहुत कॉमन वर्ड है, ज़्यादातर लोगों को याद हो जाता है ये वर्ड, तो सैटायर है, ठीक है। अगला वर्ड है गेयटी। क्या है? गेयटी। तो जी ए आई ई टी वाई है, बड़ा आसान वर्ड है, इसको कैसे याद रखेंगे आप लोग? G A I E T Y, gaiety माने क्या होता है? प्रसन्न होना। जी ए आई है, इस वर्ड को ध्यान रखना होगा, जी ए आई E T Y, तो आई ई है, यही आप लोगों को याद करना है। गेयटी माने प्रसन्नता होता है, जॉय होता है, एंजॉय होता है, लोग लाइफ को एंजॉय करते हैं, इसी को हम लोग गेयटी कहते हैं। देखिए चिल्ड्रन क्या कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, गेयटी हैं, बच्चे प्रसन्न हैं, हैप्पी। अगला वर्ड है ट्रैकिया, इसको कैसे याद करेंगे? टी आर ए है ना, सी एच ई ए। आपको याद करना होगा ये ए ई ए जो है यही खतरनाक है, T R A C H E A, trachea. क्या है? ट्रैकिया वर्ड है, T R A C H E A. Trachea मतलब होता है श्वास नली होता है। इसको कम से कम एक वर्ड को 5 से 7 बार लिखेंगे, वर्ड बच्चे आपको अपने आप याद हो जाए। अगला वर्ड है मैग्निफिकेंट, कैसे याद करेंगे? एम ए जी एन आई ठीक F I C E N T, magnificent. कम से कम एक वर्ड को 2 से 4 बार अगर आप लिखेंगे तो वर्ड अपने आप आपको याद हो जाएगा। एक बार फिर से लिख के देखते हैं तो क्या हो जाएगा, M A G N I F I C I A N T. Magnificent मतलब होता है शानदार, जैसे मैग्निफिकेंट बिल्डिंग, मैग्निफिकेंट सराउंडिंग, ये सिनोनिम्स भी हैं, आप लिखते हैं जैसे मैग्नी, it is magnificent picture of lotus, बहुत सुंदर है। तो मैग्निफिकेंट हम कहेंगे, ब्यूटीफुल कहेंगे, शानदार कहेंगे, गॉर्जियस कहेंगे। अगला वर्ड है ट्रेलर, बड़ा आसान है इस वर्ड को याद करना। तो क्या वर्ड है? T R A I L E R. Red colour ले लूं तो और अच्छा आप लोग को दिखेगा। तो दिस इज व्हाट है ना, trailer, T R A I L E R, trailer, ठीक है। तो वर्ड को आप एक से दो बार लिख लेंगे, आराम से याद हो जाएगा आपको। कोई T R A I L E R, इसे हम लोग बोलते हैं ट्रेलर। तो वर्ड को अगर आप ध्यान से लिखेंगे, ध्यान से देखेंगे तो वर्ड आपको आसानी से याद हो जाएगा। देखिए इस वर्ड को कैसे याद करेंगे कि नॉर्मली ई आर आता है, जैसे हम टीचर लिखते हैं तो ई आर आता है, ब्रदर लिखते हैं तो ई आर आता है, इसमें आर ई आएगा। आपको याद रखना है कि अगर वर्ड है C A L I B R E, तो कैलिबर है, तो कैलिबर मतलब क्षमता होता है, हर चीज की कैलिबर होती है। बुलेट की कैलिबर देखिए अलग-अलग इनकी क्षमता होती है, इंसान की अपनी अलग-अलग दौड़ने की क्षमता होती है। देखिए इनके दौड़ने की क्षमता अपनी अलग-अलग है, सबकी अपनी अपनी अलग-अलग स्टाइल है, अगल अलग-अलग सबकी स्टेमिना है। तो this is a calibre, C A L I B R E, आपको याद रखना है B R E. Foundry word जो है याद रखिएगा F O U N D R Y, last में आर वाई जो है ये महत्वपूर्ण है। ये वर्ड क्या है आपका, फाउंड्री है, एफ ओ यू एन, लोहा का ढलाई का जहां काम होता है उसे फाउंड्री कहते हैं। तो लास्ट में देखिए आर वाई है, तो फाउंड्री मतलब होता है कारखाना होता है, जैसे कि जहां लोहे की ढलाई का काम होता है उसे हम लोग फाउंड्री कहते हैं।
अगला वर्ड है क्यूरेबल। तो नॉर्मली क्योर की जो स्पेलिंग होती है सी यू आर ई होता है। क्या होता है? सी यू आर ई होता है। यहाँ पे ई नहीं आएगा, यही आपको याद रखना है। तो C U R A B L E, curable, C U R A B L E, C U R A B L E, E E word आएगा ही नहीं, इस बात का आपको ध्यान रखना होगा। C U R A B L E, C U R A B L E, E कदापि नहीं आएगा। देखिए कैपेबल ऑफ बीइंग क्योर्ड, ये से C U R A B L E, इसलिए वर्ड को मैं बड़ा करके भी दिखा देता हूं जिससे आपको आसानी से वर्ड। अगला वर्ड है बार्ज। देखिए बी ए आर, इसमें डबल आर रहेगा, यही याद रखिएगा, क्योंकि एग्जाम में आपको एक are they देगा और आप हमेशा कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए B A double R A G E क्या वर्ड है? देखिए बी ए है ना double R A G E, तो बैर बार्ज होता है, बार्ज माने जैसे पानी को रोकना, देखिए पानी को इसमें रोका गया है, किसी चीज को रोकना, किसी के कॉल को बार्ज कर देना, तो इसे होता है। अब देखिए लीकेज वर्ड में क्या करना है, L E A K A G E, leak age याद रखेंगे, कभी नहीं मिस्टेक होगा। लीकेज, जैसे पानी लीकेज कर रहा है, देखिए टोटी ये लीकेज कर रहा है, कभी-कभी गाड़ी की टंकी लीकेज करती है तो इसे लीकेज कहते हैं। एम्बेसडर में वर्ड आपको याद रखना होगा, A M B A double S A D O R, ambassador होता है, इसमें डबल एस होता है, इस बात को आपको ध्यान रखना होगा। एम्बेसडर माने राजदूत होता है, A M B A double S A D O R, ambassador of है ना America, ambassador of Australia, ambassador of Canada, तो ये सारे लोग ambassador. Erroneous word E double R O याद रखिएगा और एन ई ओ यू आपको यही खतरनाक है, E double R O N E O U S, erroneous याद रखना होगा इस वर्ड को, आपको इसमें ध्यान रखना होगा। ई ओ जो वर्ड है यही आपके लिए खतरनाक है। ई डबल आर तो लोग बना लेते हैं, एग्जाम में आपका एक आर ये गायब कर देगा पहला चीज, या ई की जगह पे आई कर देगा और आप मिस्टेक करके चले आएंगे और कुछ नहीं कर पाएंगे फिर। E double R O N E O U S, erroneous मतलब क्या होता है? इरोनस है ना, वेज है ना, बहुत सारे लोग इरोनस वेज त्रुटिपूर्ण होता है, गलत तरीके से चीजों को इस्तेमाल करते हैं। अगला वर्ड है रेपरक्यूशन। तो रेपर वर्ड आराम से इसको कैसे याद करेंगे, ध्यान रखिएगा, reper R E P E R, इतना तो हो ही जाएगा। Repercussion C U double S I O N, इसमें आपको याद क्या करना है कि रेपर याद रखना होगा और आप गलत नहीं करेंगे, आपसे एग्जाम में गलतियां नहीं होंगी।
उसे हम लोग रेपरक्यूशन कहते हैं। रेपरक्यूशन का मतलब क्या होता है? किसी चीज को अंडरस्टैंड कर देना, प्रतिक्रिया कर देना। Reper C U double S I U N, C U double S I U N, इसे हम लोग रेपरक्यूशन कहते हैं। एक एक वर्ड को अच्छे से पढ़िएगा, किसी चीज को मिस मत करिएगा, ठीक है। प्रतिक्रिया देना, जैसे बच्चे को आप कुछ कह दीजिए तो बच्चा हमेशा उसका प्रतिक्रिया देता है, रेपरक्यूशन होता है। Reper R E P E R C U double S I U N, repercussion होता है। गाइडेंस में जी नेतृत्व होता है तो जी यू आई डी ई, यहाँ पे एग्जाम में ई ही देगा आपको और कंफ्यूज करेगा, तो आपका क्या होगा, G U I D A N C E, E नहीं रहेगा। इस बात को आपको ध्यान रखना होगा। है वर्ड बहुत सिंपल, बट सामने आ जाता है तो बच्चों को गाइडेंस अगर आप नहीं देंगे तो प्रॉब्लम होगी, इसलिए बच्चों को हमें क्या देना चाहिए, प्रॉपर गाइडेंस होगा। मम्मी पापा आपस में लड़ेंगे तो बच्चा अपना कान पकड़ के बैठ जाओ, ओ माय गॉड, क्या हमारा गाइडेंस यही है। देखिए बच्चों को ऐसा प्यार देना चाहिए, मदर फादर को इतना केयर देना चाहिए, इतना अच्छा गाइडेंस होना चाहिए कि लाइफ बहुत अच्छे से उनकी चले। तो this is what guidance. Opening में याद रखिएगा एक ही एन रहेगा, O P E N I N G, grand opening है, अच्छी ओपनिंग है, तो उसमें एक ही आई होगा, सॉरी एक ही एन होगा, डबल एन नहीं होगा। इस बात को आपको ध्यान रखना होगा। कई बार लिख लीजिए grand opening of PVR, grand opening of this shopping mall, तो ये बहुत सारे वर्ड आपको अक्सर देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो इस वर्ड को याद रखिएगा, कम से कम एक वर्ड को 10 बार आप नहीं लिखोगे जब तक, तब तक आपको वर्ड याद नहीं होंगे। बारीकियां मैं बताता जा रहा हूं, लेकिन जब तक आप 10 बार लिखेंगे नहीं। कंबरस, आ, कंबरस, कंबरस मतलब क्या होता है? जाहिर सी बात है C U M B R O U S, C U M B. तो देखिए कैसे याद करेंगे आप, C U M B R O U S, बड़ा आसान है, बहुत टफ नहीं। C U M B R O U S, एक से दो बार इसको लिखिए आप लोग, C U M B R O U S, C U M B. Cumbrous मतलब देखते हैं ना, भारी होता है काफी, इतना भारी जिसको आप ले जा ना सकें, जिसको ले जाने में आपको दिक्कत हो, उसे कम्बर्स कहते हैं। ऑक्सिलरी वर्ड को कैसे याद करेंगे, ए you x आई, मेरे साथ लिखिए कई बार आप, A U X I, A U X I, फिर एल आई भी रहेगा, A U X I L I A R Y. इसको कम से कम 10 बार से कम लिखेंगे तो याद नहीं होगा, ये गारंटी है मेरी। तो आराम से आप लिखेंगे कैसे, A U X I L I A R Y, auxiliary कहते हैं। ऑक्सिलरी मतलब होता है, ऑक्सिलरी वर्ब होता है, ऑक्सिलरी सेना होती है, जो सहायक होता है, A U X I L I A R Y. Auxiliary देखिए आर्मी होती है, युद्ध के दौरान इनकी जरूरत पड़ती है, सहायक सेना होती है, एक सेना लड़ते लड़ते कोई दिक्कत आती है तो ऑक्सिलरी फोर्स में ये जाती है, तो इसे ऑक्सिलरी कहते हैं। अगला वर्ड है टेक्निक, तो कैसे याद रखेंगे, T E C H N I Q E, T E C H N I Q U E, कम से कम टी ई सी एच लिखिए एक बार और एन आई क्यू यू को 10 बार और लिखिए, एकदम से याद वर्ड आपको याद हो जाएगा। T E C H N I Q U E technique.
अब जजमेंट में जे यू डी जी ई है ना, J U D G E judgement, J U D G M E N T judgement, J U D G है ना judgement, J U D G M E N T. हर व्यक्ति का अपना अपना जजमेंट होता है, तो judgement J U D G M E N T, जज होता है इसमें ई नहीं रहेगा, J U D G M E N T, E हट जाएगा, याद रखिएगा, नहीं तो फिर गड़बड़ कर देता है एग्जाम में जब आ जाते हैं। बुलेटिन में कैसे याद करें, बी यू डबल एल बुल्ले और टी आई एन, याद रखिएगा इसमें डबल एल है और यही खतरा पैदा करता है, B U double L E T I N, B U double L E T N, bulletin bulletin bulletin, double L रहेगा, इस बात को याद रखिए। न्यूज बुलेटिन, देखिए तो बुलेटिन वर्ड में कम से कम कई बार ये वर्ड आ रहा है। अगला वर्ड है सुपर सीड, याद रखिएगा सुपर और एस ई डी ई, यही याद करने लायक वर्ड है। Super S U P E R S E D E, S U P E R S E D E. देखिए सुपर याद ही, सुपर तो आप याद ही कर लोगे, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं बच्चों। Wait a minute please, S U P E R S E D E, बड़ा आराम से जब दो तीन बार आप लिखेंगे S U P E R S E D E, याद रखिएगा कि सुपर सीड मतलब होता है किसी चीज है ना, सुंदरता होता है, बेहतरीन होती है, उसकी खूबसूरती होती है, उसे हम लोग सुपर सीड कहते हैं। इसलिए इस वर्ड को भी कम से कम आप 10 से 15 बार लिखेंगे। अब बेनेफैक्टर में आपको क्या ध्यान देना, बी ई एन ई कहीं आई नहीं है, बेनी नहीं है, बी ई एन आई और फैक्टर तो याद हो ही जाएगा आपको। Benefactor B E N E, B E N E F A C T. आपको ये ट्रिक्स जब तक नहीं लेंगे आप कभी सही नहीं कर पाएंगे। ये बेने हैं और फैक्टर है, तो दान देने वाला होता है, मदद करने वाले को हम लोग बेनेफैक्टर कहते हैं। देखिए ये लोग मदद करने वाले, सोनू सूद का नाम आपने जरूर सुना होगा, इन्हें बेनेफैक्टर कहते हैं। एक्टिंग में जितना लोग नहीं जान पाए जितना इनकी मदद कोऑपरेटिव नेचर की वजह से। अब ट्रूप, देखिए ध्यान दीजिएगा, दो होता है, एक तो ट्रूप सेना होती है, T R O U P E, U P E याद रखिएगा, यू पी ई याद रखिएगा, ये होता है ग्रुप ऑफ डांसर्स जो होते हैं उसे ट्रूप कहते हैं, T R O U P E. और जो सेना वाला होता है T R double O P होता है, तो T R O U P E याद रखिएगा। देखिए जैसे डांसर एक ही ढंग के कपड़े पहनकर जब वो डांस करते हैं उसे ट्रूप कहते हैं। Spelling T R O U P E होता है, टी आर ओ यू, इसमें पी ई लास्ट में है, यही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। देखिए ये डांसर्स के ट्रूप्स हैं, बहुत बेहतरीन ये लोग डांस करते हैं, बहुत एफर्ट करते हैं, बहुत प्रैक्टिस करते हैं तब जा करके।
अप्लाज वर्ड जो है लास्ट वर्ड है ए डबल पी है और L A U S E, A double P applause का मतलब होता है तारीफ करना, है ना, ताली बजा करके किसी की तारीफ करना, तो इसे हम लोग अप्लाज कहते हैं, applause, applause, A double P L A U S E. तो गाइज आज के इस लेक्चर में मैंने मोस्ट 25 इंपॉर्टेंट वर्ड को डिस्कस किया। कुछ अच्छा प्रयास, कुछ अच्छा ट्रिक लगता है तो प्लीज़ लाइक द वीडियो, नहीं अच्छा लगता है तो dislike the videos. One more request, if you are new, please subscribe the channel and press the bell icon so you'll be notified with our latest videos. One more request, please send your valuable comment. According to your comment, I'll be working. So thanks for joining with me. Good day all and take care all.